दोस्तों, आज है brahmacharya अल्टीमेटम डे नंबर थर्टीन। पूरा साल brahmacharya palan करेंगे दोस्त। अगर आप नए आए हो, पार्टिसिपेट करना चाहते हो, तो अपना नाम और आप कहाँ से हो इस चीज़ को मेंशन करिए इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर, आप इस अल्टीमेटम का ऑटोमेटिकली से हिस्सा बन जाएगा। अच्छा, बहुत सारे लोगों के सवाल आते हैं कि भाई हम brahmacharya palan करना चाहते हैं, Non-Veg खाना पड़ता है घर में, ज़बरदस्ती करते हैं लोग और कहते हैं कि अगर आप नहीं खाओगे Non-Veg तो हम आपको घर से बाहर निकाल देंगे। ये इस तरह के कमेंट्स आते हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम Non-Veg खाएंगे तो क्या हमारा brahmacharya भंग हो जाएगा, वेजिटेरियन खाने से क्या फ़ायदा है brahmacharya को लेकर, Non-Veg खाने से किस तरह के नुकसान होते हैं brahmacharya को लेकर। ये सारे डाउट्स आज क्लियर करूँगा ए टू जेड। आज आपको समझ में आ जाएगा क्या सही है क्या गलत है। ये पूरी की पूरी कन्फ्यूजन जो क्रिएट हो रखी थी, आज सारी डाउट्स आपकी क्लियर हो जाएगी एक ही बार में। सरलता से समझाऊंगा, सिंपल दस फैक्ट्स आपके साथ शेयर करूंगा। इसके बाद मुझे नहीं लगता आपको और कोई भी डाउट होगा रिगार्डिंग वेजिटेरियन फूड और नॉन वेजिटेरियन फूड। ठीक है, तो डायरेक्ट काम की बात करते हैं, let's get started. Fact number one, Bhagavad Gita, Upanishad और वेदांत के अनुसार अगर चले तो जो इंसान brahmacharya ka palan करता है, अगर वो वेजिटेरियन हो तो स्पिरिचुअल ग्रोथ में और brahmacharya में बहुत ज़्यादा तेज़ी से वो प्रोग्रेस कर लेगा। फैक्ट नंबर दो, नॉन वेजिटेरियन फूड अगर आप खा रहे हो तो स्पिरिचुअल ग्रोथ में वो ऑटोमेटिकली से एक बाधा उत्पन्न करेगा। अगर आप चाहते हो उन्नति करना वो भी तेज़ी से brahmacharya को लेकर, तो गीता, उपनिषद और वेदांत में भी यही चीज़ को कहा गया है कि अगर आप वेजिटेरियन हो तो आपके लिए वो चीज़ हमेशा बेस्ट रहेगी। फैक्ट नंबर थ्री, जो इंसान नॉन वेजिटेरियन है उसके मन में सवाल होगा तो क्या हम उन्नति नहीं कर सकते? इसका जवाब है दोस्त, आप उन्नति कर सकते हो, नॉन वेजिटेरियन फूड खाकर भी brahmacharya में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस कर सकते हो, लेकिन उसके लिए साधना चाहिए और एक गुरु का हाथ होना चाहिए आपके ऊपर, तो आप इसमें प्रोग्रेस कर पाओगे, नहीं तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगी आपके लिए। फैक्ट नंबर फोर, अगर आप स्वामी विवेकानंद का एग्जाम्पल पकड़ के चलोगे तो एक चीज़ समझो कि वो Non-Veg क्यों खाते थे, पहले इसके बारे में थोड़ा समझना पड़ेगा, क्योंकि उनका जो सरकमस्टेंस था, उनकी जो लाइफस्टाइल थी, वो आज के टाइम से बहुत अलग थी। हम उसको कंपेयर नहीं कर सकते आज के टाइम से। उस ज़माने में कोई इंसान जब फॉरेन जाता था तो उसको इंडियन खाना रेस्टोरेंट में कहीं भी नहीं मिलता था। इनफैक्ट आप भूल जाओ कि वहाँ पर आपको चावल परोसे जाएंगे, राइस, दाल, वेजिटेबल्स, चटनी दी जाएगी खाने को, ये पॉसिबल नहीं था उस टाइम में। ठीक है, तो वहाँ पर क्या मिलता था? Non-Veg. अब स्वामी विवेकानंद को तो खाना तो पड़ेगा कुछ, राइट। इसको लेकर कुछ इंसान उनको चिढ़ाते भी थे कि आप वहाँ जाकर तो ये सारी चीज़ें खा रहे हो, तो स्वामी विवेकानंद जी ने भी यही बात बोली थी कि आप मंगाओ, एक कुक मंगा दो हमें इंडिया से, भेज दो, जो हमारे लिए खाना बना कर देगा, इंडियन फूड बना कर देगा, राइट। तो कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस होते हैं जिनके वजह से कोई इंसान Non-Veg अपना लेता है, ठीक है। लेकिन क्या इससे किसी को असर होगा? क्या स्वामी विवेकानंद जी को इसका असर हुआ था? क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि Non-Veg food खाकर उसी तरह के इमोशंस आप डेवलप करते हो, तो सवाल ये उठता है कि क्या स्वामी विवेकानंद के साथ भी ऐसा ही हुआ था?
पता करेंगे इसके बारे में नेक्स्ट पॉइंट में। फैक्ट नंबर फाइव, ऐसा नहीं है कि स्वामी विवेकानंद सदगुणी थे, वो उस लेवल से ना बहुत ऊपर उठ चुके थे। अब आप धीरे धीरे कड़ी को पकड़िए, जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ ना, जैसे जैसे हम बढ़ेंगे वीडियो में तो आप समझोगे कि ये क्यों नॉन वेजिटेरियन फूड खा कर भी उससे बहुत अलग एक जोन में पहुंच जाते हैं। ठीक है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट फैक्ट में। उन्होंने खुद को एक सुपर कॉन्शियसनेस स्टेट में रखा था, जिसको हम त्रिगुणाती स्टेट भी कहते हैं, जहां पर आप कुछ भी खा लो उससे आपको माइंड के लेवल पर कोई असर नहीं होता। बॉडी के लेवल पर हाँ कभी-कभी असर हो सकता है, लेकिन माइंड के लेवल पर वो एक अलग इंसान थे। उनकी जो कॉन्शियसनेस थी वो एवरेज ह्यूमन से बहुत ज़्यादा आगे थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि अगर वो Non-Veg food खा भी रहे हैं तो वो उनको वो चीज़ उतनी ज़्यादा असर नहीं करेगी। माइंड के लेवल पर समझो इसको। बॉडी के लेवल पर हो सकता है कि कोई इंसान नॉर्मल जो हो वो खा भी रहा है तो हो सकता है उसको मन में अलग-अलग तरह के इमोशंस कभी ना कभी चलने लगे। लेकिन यहाँ पर बात हो रही है स्वामी विवेकानंद की, राइट? हमें समझना होगा कि हम ऑर्डिनरी इंसान से किसी को कंपेयर नहीं कर सकते स्वामी विवेकानंद के साथ, है ना? तो उनका जो कॉन्शियसनेस था वो सुपर कॉन्शियसनेस था। यहाँ तो लोग कॉन्शियसनेस को भी नहीं समझ पाते, सुपर कॉन्शियसनेस तो बहुत दूर की बात हो जाती है। फैक्ट नंबर सेवन, जो इंसान त्रिगुणाती स्टेट में होता है वो कुछ भी खा ले वो बॉडी के लेवल पर असर नहीं करती, क्योंकि बॉडी के लेवल पर कोई भी खाना सबके लिए ऑलमोस्ट सेम होता है, लेकिन माइंड के लेवल पर यहाँ पर सारा खेल है। जो भी वो खाते थे बॉडी के लेवल पर हो सकता है असर होता भी हो, लेकिन माइंड के लेवल पर त्रिगुणाती स्टेट में जब कोई इंसान चला जाता है, जब कोई सुपर कॉन्शियसनेस लेवल पर चला जाता है, जैसे कि हमने पिछले फैक्ट में बात करी थी कि उस इंसान को ना कोई भी चीज़ से तकलीफ नहीं पहुंच सकती, चाहे वो कोई भी हो। अगर स्वामी विवेकानंद की बात करें तो उनका भी वही सुपर कॉन्शियसनेस स्टेट था, जिसके कारण उन्होंने Non-Veg भी खाया होगा ना अगर, तो उनको अपनी कॉन्शियसनेस में कभी भी दिक्कत नहीं आई होगी। दोस्त, बहुत सारे लोग पूछेंगे कि ये जो त्रिगुणाती स्टेट है, सुपर कॉन्शियसनेस का जो स्टेट होता है, इसको कैसे समझे? तो आपको टाइम देना पड़ेगा दोस्त बहुत ज़्यादा, और वेदांतिक फिलोसॉफी को समझना पड़ेगा। यही एक तरीका है जिससे कि आप सुपर कॉन्शियसनेस स्टेट को समझ पाओगे। फैक्ट नंबर नाइन, जो भी इंसान वेजिटेरियन फूड खाकर brahmacharya ka palan कर रहा है उसकी प्रोग्रेस तीव्र गति से होगी, लेकिन जो नॉन वेजिटेरियन फूड खाता है उसके लिए क्या-क्या ऑप्शंस रह जाते हैं, उसको अपना बहुत सारा टाइम स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में गुजारना होगा, राइट? क्योंकि अगर इंसान स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में नहीं जाएगा और सिर्फ नॉन वेजिटेरियन फूड खाएगा तो हो सकता है जो नॉन वेजिटेरियन फूड में जिस तरह की इमोशंस रह गई हो राइट? तो वो उस चीज़ को खा रहा है तो हो सकता है उसके माइंड के लेवल पर भी असर ज़रूर करे। तो उसको सबसे पहले तो स्पिरिचुअल प्रोसेस को समझना होगा और अपने लाइफ में ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना ही होगा। फैक्ट नंबर दस, जो भी मेरे भाई अभी भी डाउट में है कि क्या करें, अभी भी समझ में कुछ कंसेप्ट नहीं आ रहा, तो मैं आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझा देता हूं। देखो, brahmacharya ka palan करोगे या नो फैप का पालन करोगे, पहले ये क्लियर कर लो। हो गया? नो फैप का पालन कर रहे हो तो देखो वो एक वेस्टर्न कंसेप्ट है, वहां पर कोई डिबेट की गुंजाइश ही नहीं रहती कि वेजिटेरियन फूड खाएं कि नॉन वेजिटेरियन फूड खाएं। उसमें आपको ज़्यादा दिमाग चलाने की ज़रूरत भी नहीं है। वेजिटेरियन फूड खाओगे तो बेस्ट होगा, नॉन वेजिटेरियन खा रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। फॉल का अपना एक अलग जोन होता है, रीज़न होता है, तो उसको साइड में रखो, उसको जोड़ो मत Non-Veg के साथ हमेशा। अब आते हैं इधर brahmacharya के बारे में बात करते हैं। अच्छा, वेजिटेरियन फूड अगर खा रहे हो तो बेस्ट है, प्रोग्रेस जल्दी करोगे, रिजल्ट जल्दी मिलेंगे और जल्दी से जल्दी आप स्पिरिचुअल पाथ पर भी चल सकते हो। अब सुनो, Non-Veg food इधर खा रहे हो अगर brahmacharya में भी, तो वो जल्दी प्रोग्रेस नहीं करोगे, लेकिन वहां पर मेहनत करनी पड़ेगी ज़्यादा। क्लियर हुआ? brahmacharya ka palan कर रहे हो, Non-Veg food भी खा रहे हो, तो मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, लोगों की मदद ज़्यादा करनी पड़ेगी, एक्सरसाइज ज़्यादा करना पड़ेगा, स्पिरिचुअल पाथ पे ज़्यादा प्रोग्रेस करने के लिए अलग से अलग योगा करने पड़ेंगे, हर दिन उठकर प्राणायाम करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। एकदम सिंपल कर दिया मैंने आपके लिए। अब आपके पास चॉइस है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं यार कि उनके घर में ज़बरदस्ती की जाती है कि Non-Veg बना है तो Non-Veg ही खाओ, वरना घर से बाहर जाओ। तो मेरी बात सुनो भाई, पहली बात तो ये है कि Non-Veg खा सकते हो, जैसे कि मैंने आपका डाउट क्लियर कर दिया, खा सकते हो, लिमिट में खाओ। और देखो एक बात पक्की है, जो वेजिटेरियन वाले हैं वो ज़्यादा जल्दी प्रोग्रेस करेंगे। तो यहाँ पर आपका काम क्या है, Non-Veg खाओ, योगा करो, प्राणायाम करो, जितने भी नेगेटिविटी है उस खाने की वजह से उस चीज़ को घटाने की कोशिश करो। ये आपका गोल होना चाहिए, ठीक है, मिनिमाइज करना है उस चीज़ को। तो यहां पर आप समझो इस चीज़ को कि अगर आपके घर में ज़बरदस्ती आपको बोला जाता है कि खा खा खा, तो आप उनको बोलो कि मैं इस रीज़न से नहीं खा पा रहा। और अगर आप शर्माते हो, बोलने पर भी वो नहीं मानते हैं, दो चीज़ें हैं, शर्माते हो बोलते भी नहीं बनता उनसे, या बोल भी देते हो तो वो नहीं मानते। दो अलग अलग रीज़न आपको दे दी। तो आपको करना क्या है, देखो टाइम के साथ धीरे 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 ये सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। अगर आपको खाना बनाना आता है तो धीरे धीरे थोड़ा मोड़ा अपने लिए कुछ बना लो, राइट। और अगर नहीं होता तो फ्रूट और वेजिटेबल खा लो, ये भी चलेगा। और आपके पास बहुत सारे अलग अलग ऑप्शंस हैं जिससे कि आप खुद के लिए एक अच्छा खासा मील प्रिपेयर कर लोगे, राइट। उसमें ज़्यादा कुकिंग भी नहीं लगती। ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारी अलग अलग आपको डिशेस मिल जाएंगी जहाँ पर ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती, आपका वेजिटेरियन भी हो जाता है वो, राइट। तो आपके हाथ में मैंने छोड़ दिया।
अब आपको Non-Veg की तरफ जाना है, वेज की तरफ जाना है, आपकी मर्जी। brahmacharya दोनों में कर सकते हो, लेकिन देखो वेजिटेरियन बेस्ट रहेगा। सेकंड आपका ऑप्शन है Non-Veg, यहाँ पर आपको मेहनत करनी पड़ेगी, as simple as that. I hope doubt clear हो गया होगा। दोस्त मैं आपको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहा हूँ, आपको तीन, तीन ब्रह्मचारी क्रिएट करने हैं, ठीक है, चाहे वो कोई भी हो आपके जान पहचान में, उनको लेकर आओ तीन ब्रह्मचारी, ठीक है। ये मैंने आपको एक जिम्मेदारी दी है कि आप कहीं से भी किसी को भी बुलाओ और हमारे साथ इस अल्टीमेटम का हिस्सा बनवाओ, ठीक है। ज़बरदस्ती नहीं करनी है, उनको बोलो कि हम brahmacharya ka palan कर रहे हैं और हमारे तीन ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो ब्रह्मचारी हमारे साथ बनेंगे। तो मैंने ये आप लोगों को सौंप दिया, ये आपकी जिम्मेदारी है कि सिर्फ तीन, ज़्यादा नहीं, सिर्फ तीन लोगों को आप लेकर आओ, that's it. उनको भी बोलो कि हमारे साथ brahmacharya ka palan करें, पूरे साल करेंगे यार, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बस आज के लिए बस इतना ही। I hope आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा A to Z regarding vegetarian food खाएं कि नॉन वेजिटेरियन फूड खाएं, ठीक है। ख्याल रखना अपना, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।